असलाम अलाइकुम मैं हूँ डक्टर रिफान गेल इस वक्त में मजूद हूँ सैद पुर गाउं जो के बहुत इसलम अबाद का मशूर मारूफ एरिया है यह इसलम अबाद सिटी में ही वाक्या है मर्गला की जो पहाड़ी है उनके बीचों बीचे पीचे आपके पहाड़ीयां में नजर आ रही होंगी इस गाउं को भी अपनी तारीख है यह तक्रीबन कहा जाता है कि यह को तक्रीबन 500 साल पुराना गाउं है और इसकी अपनी एक सिकाफ़त वगएर है और यहां पर काफ़तरी चीज़ें है वो भी हम आपको दिखाते हैं यहां पर मंदर भी है यह सामने आपको मंदर नजर आ रहा है और यह कुछ हिंदूों के पुराने घर थे जो यहां पर सिक वगएर रहते हैं उनके थे और उसके लावा साथ ही यह जो आपको नजर आ रहा है यह इसायों का चार्च वगएर भी है तो इसको मंदर से आपको नोदर खोल कि आपको दिखातें यह देखें इसकी अंदर से निजाम बना हुआ है तो बाकिस के साथ एक होटल है यह जो होटल आप देख रहें इस होटल का नाम है देश बर्देश होटल तो इसके उपर भी हम चड़के आपको दिखाते हैं ये तो बिसिकली उसी के टیमपल मंनतर उसके सामने ही है तो ये इसकी बैठने की जगए है सारी और उपर भी इसकी जगए जो आपको नजर आ रही है वहां पर भी आप बैठ सकते हैं और इस से उपर जो बुलंदी है वहां पर आप जाके इंजॉइमेंट वगरा कर सकते हैं तो काफी अच्छ है और इस जो गाउं में इस गाउं की तारीक के बारे में बताओं कि ये गाउं पांश साल एक तो पुराना है और ये जो नाम किस के नाम पर था तो बेसिकलिए ये एक फत्य अली खान था उसने इसको द्रियाफ्त किया था फिर उसके नाम पर इस गाउं का नाम बड़ा था फत्य बव अली पिर बाद में जब मुगलों का दवर आया और मुगल शेंशाहों ने का टाकरा हुआ शेरशा सूरी से जो अफगानिस्तान का था तो उसको डिफेंड करने के लिए मुगलों का एक कमांडर था समझ ले जो जरनेल था या गवरनर उसका नाम था सईद खान गखड तो उसके नाम पर फिर मुगल बादिशाह ने इसका नाम दे दिया सैद पुर और यह जो हम आपको दिखा रहे हैं यह गाउं का अदूनी म नज़र है ठीक है आपको इस गाउं में बिलकुल वही प्रॉनिस काफ़त नज़र आएगी यह देखें वही मुर्वियं वगएरा और तूटी पूटी हड़के जो पाकिस्तान का तक्रीबान सारे गाउं का हाल है और इस गाउं में एनिमल मार्कीर्स वगर भी अगर आपन दूनी महौल है जो बिलकुल पहाड़ी के सेंटर में लुकेटेड है और इससे उपर आप अगर हाइकिंग पर जाना चाहते हैं तो यह मौंटेंज वगर हैं इससे उपर आप हाइकिंग पर भी जा सकते हैं ठीक है तो इंजॉय करें बहुत अच्छी जगह है लाजमी आप विजिट करें यह रस्ता है वो गाउं से घुजर कर उपर सारा वो पहाड़ की बरंद तक आप जा सकते हैं तो विश्वाल दी बेस्ट अगर आप जाना चाहते हैं तो जाएं